Hello students, welcome to study with concepts. So आज की क्लास में हम लोग NCERT exercise 1.1 का हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे। सो, ये जो क्वेश्चन है ये बिल्कुल fill in the blanks question है, है ना। हमें यहाँ पर ये ये जो ब्लैंक्स है उसे हमें क्या करना है, फिल करना है। सो, पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है देखिएगा कि ज़ीरो हैज़ reciprocal. क्या ज़ीरो का reciprocal होता है क्या? नहीं। अगर आपने ज़ीरो को अगर आप reciprocal करोगे मीन ज़ीरो का reciprocal क्या होगा, वन बाई ज़ीरो। तो वन बाई ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, इन्फिनिटी। तो इसका मतलब ये है कि ज़ीरो का reciprocal नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, zero has no reciprocal. Clear, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या है, the number dash and dash are their own reciprocal. तो ये तो हम लोग लास्ट क्वेश्चन में भी कर चुके थे कि भैया ऐसे दो नंबर्स कौन से हैं जिनका जो rational number का खुद ही अपना reciprocal वो खुद नंबर होता है। जैसे कि मैंने यहाँ लिख दिया प्लस वन, तो प्लस वन का reciprocal क्या होगा, वन अपॉन वन। इसका मतलब क्या होता है, प्लस वन। मैंने यहाँ लिख दिया माइनस वन, तो माइनस वन का reciprocal क्या होता है, वन अपॉन माइनस वन। और वन अपॉन माइनस वन की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन ही होती है। सो एक rational number का reciprocal उसका वो खुद ही नंबर होता है। Rational number का reciprocal वह खुद ही नंबर होता है। तो ऐसे कौन कौन से नंबर हैं, एक है प्लस वन और दूसरा है माइनस वन। क्लियर। सो आपके सेकंड क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, plus one and minus one. Clear. अगला question, the reciprocal of minus five is. अब माइनस फाइव का reciprocal क्या होगा? अगर मैं आपसे कहूँ टू का reciprocal क्या होगा तो आप मुझे कहोगे सर टू बाय वन का reciprocal होगा वन बाय टू। उसी प्रकार से माइनस फाइव का reciprocal क्या होगा, वन अपॉन फाइव। अच्छा, साइन यहाँ माइनस है तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, minus. So one upon minus five. Clear. अगला question, reciprocal of one upon x where x is not equals to zero. अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ one by two, so one by two का reciprocal क्या होगा, आप कहोगे सर टू बाय वन। मैंने कहा फाइव बाय टू का reciprocal क्या होगा, तो आप कहोगे सर टू बाय फाइव। उसी प्रकार से अगर मैं आपसे कह दूँ वन बाय एक्स का reciprocal क्या होगा, तो आप कहोगे सर एक्स बाय वन। और एक्स बाय वन को वन लिखने की जरूरत है ही नहीं नीचे, तो हम क्या लिखेंगे, डायरेक्ट एक्स। सो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक्स। क्लियर। अगला question, the product of two rational number is always a. जब कभी भी आप किसी दो रैशनल नंबरों को आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको हमेशा क्या मिलेगा, rational number ही मिलेगा। सो इसका आंसर क्या हो जाएगा, rational number. अगला question, the reciprocal of positive rational number is. जब कभी भी आप किसी positive rational number को आप reciprocal करते हो तो आपको हमेशा क्या मिलेगा, पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा, always positive, always positive. So इसका आंसर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, है ना। जब कभी भी आप किसी positive rational number को आप reciprocal करोगे तो आपको हमेशा positive rational number ही मिलेगा, है ना। सो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑलवेज पॉजिटिव। क्लियर। सो ये थे फ्रेंड्स आपके NCERT exercise 1.1 के क्वेश्चन 11 के total 6 fill in the blanks.
क्लियर? सो इन क्वेश्चनों में अगर आपको कहीं पर भी डाउट है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइएगा। क्लियर? ठीक है। अच्छा, अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो भैया चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, आज हमारी एक्सरसाइज 1.1 कंप्लीट होती है। अब कल से हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो से हम लोग नेक्स्ट क्लास से हम लोग एक्सरसाइज 1.2 का हम लोग क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, सो इस वीडियो में अपन लोग इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।